बिहार में उद्योग को कैसे बढ़ावा दिया जाए, इसको लेकर नीतीश सरकार लगातार तत्पर है। तो वहीं बिहार में चार सौ उनसठ करोड़ रुपए के औद्योगिक निवेश के 30 नए प्रस्ताव आए हैं। बिहार राज्य निवेश प्रोत्साहन परिषद की चौवालीसवीं बैठक में इन निवेश प्रस्तावों को देखते हुए वित्तीय क्लियरेंस दे दी गई है। तो वहीं ज़्यादातर निवेश के प्रस्ताव पटना जिले के सिकंदरपुर, बिहटा और मुजफ्फरपुर के औद्योगिक क्षेत्र के लिए है। बिहार और दूसरे राज्य के उद्योगपतियों ने कपड़ा, राइस, फूड प्रोसेसिंग और आदि क्षेत्रों में निवेश के प्रस्ताव दिए हैं। तो वहीं इसको देखते हुए उनतीस प्रस्ताव को जो है स्टेज वन जो है उसका क्लियर हो गया है, तो वहीं उसको क्लियर कर दिया गया है। इस बैठक में स्टेज वन को देखते हुए उसके क्लियरेंस के प्रस्ताव को भी हरी झंडी दे दी गई है। तो वहीं आधिकारिक जानकारी के मुताबिक जो है निवेश संबंधी कुल उनतीस प्रस्ताव को हरी झंडी दी गई है। इन प्रस्तावों के जरिए राज्य के विभिन्न जिलों में जो है चार सौ तीस दशमलव अठारह करोड़ के निवेश जो है करने की मंशा जाहिर की गई है। तो वहीं निवेश प्रस्ताव में जो है अधिकतर प्रस्ताव राइस, खाद्य प्रसंस्करण और सामान्य निर्माण क्षेत्र के लिए जो है बताए जा रहे हैं। तो वहीं ग्यारह इकाइयों को देखते हुए जो है ज़मीन मिली है। तो वहीं तमाम विगत दिन जो है वियाडा को प्रोजेक्ट क्लियरेंस कमेटी पीसीसी की भी बैठक आयोजित की गई है। तो वहीं बैठक के दरमियान जो है नौ औद्योगिक क्षेत्रों में ग्यारह इकाइयों के लिए जो है भूमि आवंटित की गई है। तो वहीं ये इकाइयाँ जो है कपड़ा, सामान्य निर्माण, खाद्य प्रसंस्करण और अन्य क्षेत्रों से जो है शामिल है। इन इकाइयों में चौंतीस दशमलव चौदह करोड़ की निवेश जो है राशि प्रस्तावित करेगी। तो वहीं देखा जाए तो एक अन्य आधिकारिक जानकारी के मुताबिक जो है बिहार की औद्योगिक परियोजनाओं को देखते हुए समय पर पूरा करने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट अथॉरिटी वहीं आईडीए के जो इंजीनियर हैं उसको देखते हुए उनके ठेकेदार दो दो शिफ्टों में जो है काम कर रहे हैं। तो वहीं पटना और हाजीपुर आदि औद्योगिक क्षेत्रों में जो है पलंग एंड प्ले शेड जो है विकसित किया जा रहा है। तो बता दें आपको कि औद्योगिक को लेकर जो है बिहार सरकार, नीतीश सरकार लगातार काम कर रही है। तो वहीं औद्योगिकरण को लेकर जो है लगातार कार्य हो रहा है। औद्योगिक क्षेत्रों में जो है प्लांट आवंटित करने की जो है कवायद जारी है लगातार बिहार में। तो वहीं प्रदेश के विभिन्न औद्योगिक क्षेत्रों एवं विशेष निवेश क्षेत्रों में जो है प्लांट एंड शेड आवंटित करने की जो है ऑनलाइन प्रक्रिया जारी है। इसके तहत आवेदन करने में आ रही कठिनाइयों को देखते हुए दूर करने के लिए उद्योग विभाग ने जो है एक विशेष हेल्पलाइन नंबर जारी किया है। इस हेल्पलाइन नंबर पर जो है तमाम कराई गई समस्या दूर करने के लिए विभागीय अफसर ऑनलाइन निर्देश देंगे। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही। और भी तमाम खबरों के लिए N B C twenty four के साथ बने रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।